नमस्ते सबको, गुड इवनिंग, राधे राधे। मैं समस बारी हमारे प्रयास के इस ऑनलाइन मंच से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि अभी जो आपके सीटी का एग्जाम हुआ है, अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने करवाया है, तो आगामी जो आपके थर्ड ग्रेड की जो भर्ती है और बचा हुआ जो सीटी का पेपर है, उन दोनों को आप दृष्टिगत करते हुए पिछली जो सीटी एग्जाम हुई है उनके कुछ प्रश्न मैं आपके सामने विस्तृत रूप से लेके आया हूं, जिस पे हम आपके विशेष रूप से चर्चा करेंगे। तो चलिएगा बिना देरी करते हुए चलते हैं इस गागर में सागर जो आपकी स्लाइड लगी हुई है उसी के अकॉर्डिंग कि ये प्रश्न तो छप गए, ये तो छपेंगे और ये छप गए, यानी ऐसे प्रश्न जो पीछे एग्जाम में आ गए हैं उन पर हम चर्चा करेंगे कि और क्या प्रश्न संभावित रूप से आ सकते हैं। तो चलिएगा सबसे पहले प्रश्न से आपके शुरू करते हैं। <clears throat> पहला प्रश्न है कि राजस्थान के हेमांग जायसवाल के किस खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, या हेमांग जायसवाल है वो किस खेल के खिलाड़ी है, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा जूडो, यानी हेमांग जायसवाल ये जयपुर के हैं और ये जूडो के खिलाड़ी हैं, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। <clears throat> फिर अगले प्रश्न की बात करें तो अगला प्रश्न आपके हैं, अहमदाबाद में राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया, आपको ये बताना है कि कौन से राष्ट्रीय खेलों का आयोजन किया गया। तो देखिएगा अहमदाबाद में अभी आपके छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन हुआ और इस छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में आपको राजस्थान के संदर्भ में बात ध्यान में रखनी है कि राजस्थान ने इसे आपके छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में क्या प्रमुख भूमिका निभाई। तो देखो यहां पर राजस्थान से समथिंग दो सौ चौवन खिलाड़ियों का दल भेजा गया। इस टूर्नामेंट में राजस्थान ने लगभग अपने दो सौ चौवन खिलाड़ी भेजे, उनमें से राजस्थान ने तीस पदक जीते। कितने पदक जीते? तीस पदक जीते। और तीस पदक जीतकर राजस्थान का स्थान इस पदक तालिका में बीसवां रहा। यानी टोटल जो स्टेट और केंद्र शासित प्रदेश और आपके सर्विस जो टीम खेलने गई थी उन सब में राजस्थान का बीसवां स्थान रहा। राजस्थान ने टोटल तीस मेडल जीते। अब ये तीस मेडल कौन कौन से हैं? तो इनमें से तीन तो जीते थे राजस्थान ने गोल्ड मेडल, तीन राजस्थान ने जीते थे सिल्वर मेडल और चौबीस मेडल राजस्थान ने जीते थे ब्रॉन्ज मेडल। तो ये कुल मिला के राजस्थान ने कितने मेडल जीते? तो ये राजस्थान ने टोटल तीस मेडल जीते। ठीक है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। फिर हम आगे चर्चा करें, ये तो हो गई आपके राजस्थान के संदर्भ की कुछ बात। अब यहां पर हम राजस्थान के कुछ खिलाड़ियों पर भी चर्चा करते हैं कि राजस्थान से यहां पर कौन-कौन खिलाड़ी पार्टिसिपेट करने जाते हैं, पदक लेके आते हैं। तो तीन चार खिलाड़ियों के नाम भी आप ध्यान में रखिएगा। जैसे एक नाम मैंने लिखा है विवान कपूर, विवान कपूर यहां पर पदक जीत के आते हैं। एक है कविता सिहाग, साइकिलिंग उनका खेल था और ये भी आपके स्वर्ण पदक जीत के आती हैं कविता सिहाग। कविता सिहाग के बाद में अगर बात करें तो एक आपके <clears throat> विवान कपूर, कविता सिहाग और एक है मुकेश चौधरी। मुकेश चौधरी का खेल था वुशु और ये राजस्थान पुलिस में वर्तमान में आए, आपके ऐसा ही है मुकेश चौधरी, और इनका खेल कौन सा है? वुशु है। तो इन्होंने राजस्थान को गोल्ड मेडल दिलाया। तीन गोल्ड राजस्थान ने जो जीते वो इन खिलाड़ियों ने जिताए। कविता सिहाग बाइक बीकानेर की है और ये इनका खेल जो है वो साइकिलिंग है। और अगर बात करें विवान कपूर का तो इनका खेल है शॉटगन। कौन सा खेल हो जाएगा? शॉटगन। ये राजस्थान के मैंने वो खिलाड़ी दिखे हैं जो राजस्थान को गोल्ड मेडल दिलाते हैं। अब इसके अलावा भी बात करें कि राजस्थान के कुछ और खिलाड़ी भी थे जो यहां पर पदक जीत के आते हैं। <clears throat> तो उनमें अगर देखें तो मैं कुछ नाम और लिख देता हूं आपके, जो आपके रजत पदक जीत के आते हैं वो पदक मैं आपके सामने लिख देता हूं। उन खिलाड़ियों की अगर चर्चा करें तो मैं आपके सामने नाम लिखता हूं एक नई स्लाइड के रूप में। उनमें एक नाम आ जाएगा यमनदीप शर्मा। यमनदीप शर्मा जो है वो एथलेटिक्स से थे, उनका खेल क्या है? एथलेटिक्स खेल है, तो ये एथलेटिक्स से हैं। दूसरा देखें यमनदीप शर्मा के बाद में, तो यमनदीप शर्मा ने रजत पदक दिलाया था और खेल है इनका एथलेटिक्स। फिर देखें तो करण शर्मा, करण सिंह लिखेंगे, करण शर्मा नहीं सॉरी, करण सिंह। करण सिंह का खेल था तलवारबाजी और करण सिंह ने राजस्थान को रजत पदक दिलाया था, ठीक है। इसके बाद में और देखें तो एक है निशा कंवर। निशा कंवर की बात करें तो निशा कंवर राजस्थान में किस खेल से संबंधित है? तो निशा कंवर है निशानेबाजी से। निशा कंवर निशानेबाजी से, ध्यान में रखिएगा। और अभी निशा कंवर को जो आपके मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जो नियुक्तियां दी गई है खिलाड़ियों के रूप में, उन नियुक्तियों में निशा कुमारी, निशा कंवर का नाम आया है। निशा कंवर के आगे हैं, आगे बात करें तो एक जाह्नवी मेहरा, जाह्नवी मेहरा की बात करें तो जाह्नवी मेहरा का जो खेल है वो आपके वुशु है। ये वो खिलाड़ी लिखे हैं जो राजस्थान के प्रमुख प्रमुख चर्चित खिलाड़ी हैं। और एक है शालिनी पाठक। शालिनी पाठक का खेल देखें तो शालिनी पाठक राजस्थान की कबड्डी खिलाड़ी हैं और ये राजस्थान की पहली अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी प्लेयर थी, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। राजस्थान की पहली अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी प्लेयर, पहली अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी प्लेयर है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपके सामने जो सारे खिलाड़ियों के नाम लिखे हैं, राजस्थान के प्रमुख प्रमुख खिलाड़ी लिखे हैं। और पीछे जो हमने तीन खिलाड़ियों की चर्चा की वो वो खिलाड़ी लिखे थे जो इस आपके राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक विजेता रहे थे। फिर अगले प्रश्न पर चर्चा करिए कि राजस्थान में ग्राम पंचायतों की कुल संख्या कितनी है। तो वर्तमान दृष्टिकोण से अगर देखें तो राजस्थान में वर्तमान में ग्राम पंचायतों की संख्या ग्यारह हजार दो सौ तिरासी, ए आंसर इसका सही हो जाएगा। फिर देखिएगा अगले प्रश्न पर चर्चा करते हैं। अगला प्रश्न है मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना का उद्देश्य क्या है। देखो उद्देश्य पूछा है कि राजस्थान में मुख्यमंत्री, राजस्थान मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना का उद्देश्य बताओ। देखो सबसे पहले तो इसको आपको यह समझना है कि मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना है, इसमें क्या है। राजस्थान सरकार ने विशेष जोर दे रखा है कि आप राजस्थान में उद्योग स्थापित करो। राजस्थान सरकार का मेन पर्पज है कि आप राजस्थान में उद्योग स्थापित करो। आपने कहा साहब पैसे ही नहीं है, उद्योग स्थापित करें कैसे? तो राजस्थान सरकार ने कहा देखो आप अगर लघु उद्योग स्थापित करना चाहते हो ना, तो राजस्थान सरकार ने कहा हम आपको 10 करोड़ रुपए तक का लोन दे सकते हैं। कितने करोड़ रुपए तक का लोन दे सकते हैं? 10 करोड़ रुपए तक का लोन दे सकते हैं, ये राजस्थान सरकार ने कहा। फिर लोगों ने कहा कि भाई हम लोन तो ले लेंगे, लेकिन इस लोन के पैसे आप ब्याज भी तो लोगे। राजस्थान सरकार ने कहा ब्याज लेंगे किंतु ब्याज पर आपको कुछ छूट दे देंगे। और छूट का उन्होंने क्या कहा कि अगर आप 25 लाख रुपए तक लोन लेते हो, कब कितना? अगर आप 25 लाख रुपए तक का लोन लेते हो तो आपको ब्याज पर, आपको जो ब्याज लिया जा रहा है आपसे, उस ब्याज पर आपको 8% अनुदान कर दिया जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। ब्याज पर अनुदान कितना रहेगा? 8% आपको ब्याज पर अनुदान दे देंगे, ये राजस्थान सरकार ने कहा। फिर कहा अगर आप 5 करोड़ रुपए तक का अगर लोन लेना चाहते हो तो सरकार ने कहा कि हम आपको 6% अनुदान दे देंगे ब्याज पर। ये बात, ब्याज का नाम जरूर ध्यान में रखिएगा, ब्याज पर आपको क्या दे देंगे? अनुदान दे देंगे। फिर कहा अगर आप 10 करोड़ रुपए तक का अगर लोन लेना चाहते हो तो हम आपको 5% अनुदान दे देंगे ब्याज पर। यह राजस्थान सरकार ने कहा। दोबारा सुनिएगा, राजस्थान सरकार ने कहा कि आप कोई लघु उद्योग स्थापित करना चाहते हो तो आप हमारे से 10 करोड़ रुपए तक का लोन ले सकते हो, हम आपको इस लोन पर कुछ अनुदान दे देंगे। अब आपने लोन ले लिया, सरकार ने अनुदान भी दे दिया। अब आपको पता है कि आपने लोन लिया है तो लोन से क्या स्थापित करोगे? उद्योग। क्या स्थापित करोगे? उपक्रम। तो उपक्रम की स्थापना करोगे जिससे लोगों को क्या मिलेगा? रोजगार। तो इसका मतलब इसका ए आंसर सही हो जाएगा। अब इसी में और सुनिएगा, राजस्थान सरकार ने कहा कि अगर आप 25 लाख रुपए तक का लोन लेते हो और कोई कृषि आधारित उद्योग स्थापित करते हो, दोबारा सुनिएगा, राजस्थान सरकार ने कहा कि अगर आप लोन लेते हो और कोई कृषि आधारित उद्योग स्थापित करते हो इन 25 लाख रुपए के लोन से, तो आपको ब्याज 8% की जगह 9% दे दिया जाएगा। ऐसी घोषणा राजस्थान सरकार ने अपने बजट 2022-23 में की है। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। एक बात और ध्यान में रखिएगा, राजस्थान सरकार ने एक इसी में एक नई योजना की घोषणा की और उस योजना का नाम है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर दलित आदिवासी उत्थान, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर दलित आदिवासी उत्थान योजना, इस योजना की घोषणा की। इस योजना के तहत क्या किया गया है कि अगर कोई एससी या एसटी का कोई कैंडिडेट है वो, या फिर कोई आदिवासी कैंडिडेट कहें, वो अगर 10 करोड़ रुपए तक का लोन लेता है तो उसको एक प्रतिशत अतिरिक्त, एक प्रतिशत अतिरिक्त ब्याज पर अनुदान दिया जाएगा। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। तो ये आपके इस मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। आगे चलें तो आगे आपके हैं, रिको ने महिंद्रा ग्रुप के सहयोग से राजस्थान में कहां बहुउत्पाद सेज स्थापित की है। देखो महिंद्रा के द्वारा जो सेज स्थापित किया गया है ना, वो आपके जयपुर में, कभी आप एग्जाम देने जाओगे तो आप जब 10 फीट पे, 200 फीट पे उतर के आप पश्चिमी दिशा की तरफ जाते हो तो ये आपके जयपुर में महिंद्रा ग्रुप के द्वारा स्थापित ये सेज आपको दिखेगा। फिर आगे चर्चा करें तो ये आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार 2021-22 में राजस्थान की स्थिर कीमतों पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर क्या अंकित की गई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग्यारह दशमलव जीरो चार, यानी ये आपके वृद्धि अंकित की गई है घरेलू उत्पाद पर।
फिर आगे चलें तो वर्तमान में राजस्थान में नगर निगमों की संख्या कितनी है? तो देखिएगा नगर निगम वर्तमान में है दस। यहां पर आपको चार पांच बातें ध्यान में रखनी है। क्या क्या बातें ध्यान में रखनी है? देखो एक नाम आपके आएगा, एक नाम आता है नगर पालिका। क्या नाम आता है? नगर पालिका। सुनिएगा, भारतीय संविधान में नगर पालिका का उल्लेख कहां पर कर रखा है? तो भारतीय संविधान जब हम देखते हैं ना, तो भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अगर इसकी बात करें तो नगर पालिका का उल्लेख भारतीय संविधान के भाग नौ ए में है। और इस भाग नौ ए में आपको अनुच्छेद कहां तक, कहां से कहां तक मिलेंगे? तो अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस पी से लेकर अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड जी तक मिलेगा। अब यहां सुनिएगा, ये तो नगर पालिका का उल्लेख है। फिर यहां पर यह बताया गया कि नगर पालिका के तीन स्तर होंगे। नगर पालिका के कितने स्तर होंगे? तीन स्तर होंगे। सुनिएगा मेरी बात को। पहला स्तर होगा नगर पंचायत। पहला स्तर क्या होगा? नगर पंचायत होगा। दूसरा स्तर होगा नगर परिषद। दूसरा स्तर क्या है? नगर परिषद। और तीसरा जो स्तर होगा वो होगा नगर निगम। ये तीन स्तर आपको बताए गए हैं, नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम। ये तीन स्तर किसके बताए गए हैं? तो ये नगर पालिका के तीन स्तर बताए गए हैं। अब देखिएगा राजस्थान में आप जब देखते हो तो राजस्थान में नगर पंचायत नाम की कोई आपके ऐसे कहें कि शाखा नहीं है या कोई अलग से इस प्रकार की बात का उल्लेख राजस्थान में नहीं मिलता। तो राजस्थान में नगर पंचायत को ही नगर पालिका बोलते हैं, ये आप ध्यान में रखिएगा कि राजस्थान में नगर पंचायत को क्या बोलते हैं? नगर पालिका बोलते हैं। अब आपको यह बताना है कि राजस्थान में नगर पालिका कितनी है, नगर निगम कितने हैं और नगर परिषद कितने हैं। तो राजस्थान में जब देखते हैं तो नगर निगमों की संख्या राजस्थान में है दस, यानी राजस्थान में सात संभाग हैं, तीन ऐसे संभाग हैं जहां दो दो नगर निगम हैं। नगर परिषद की बात करें तो वर्तमान में राजस्थान में नगर परिषद की संख्या है छत्तीस और वर्तमान में नगर पंचायत की बात करें तो नए आंकड़ों के अनुसार एक सौ चौरानवे बताई गई है। आपने अभी ग्रामीण शहरी ओलंपिक का जिक्र सुना होगा, तो शहरी ओलंपिक कितने स्तर पर होगा इसमें राजस्थान सरकार ने उल्लेख किया था कि राजस्थान के दस नगर निगमों, आपके छत्तीस नगर परिषदों और एक सौ चौरानवे नगर पंचायतों में शहरी ओलंपिक का आयोजन करवाया जाएगा, ये उल्लेख किया था। तो वहां से आप इसको भी ध्यान में रख सकते हैं। तो राजस्थान में नगर निगम कितने हैं? तो नगर निगम राजस्थान में दस हो जाएंगे। फिर आगे चलें, आगे है विश्वास स्वरूपम प्रतिमा है। देखो विश्वास स्वरूपम किसकी प्रतिमा है? तो ये भगवान शिव की प्रतिमा है। किसकी है? भगवान शिव की प्रतिमा है। आपने देखा होगा उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को इस विश्वास स्वरूपम मूर्ति का आपके उद्घाटन किया गया था। यानी भगवान शिव की ये जो मूर्ति है ये भगवान शिव की बैठी मूर्ति है, ठीक है। और ये मूर्ति है कहां पर? तो बैठी मूर्ति है जिसको आपने विश्वास स्वरूपम नाम दिया है। क्या नाम दिया है? विश्वास स्वरूपम। अब हम देखें तो ये जो आपके भगवान शिव की जो प्रतिमा है, इस भगवान शिव की प्रतिमा का उद्घाटन होता है 29 अक्टूबर 2022 को। और उद्घाटन करते कौन है? तो उद्घाटन कथावाचक मोरारी बापू और राजस्थान के वर्तमान जो आपके मुख्यमंत्री हैं अशोक जी गहलोत, उनके द्वारा इस आपके भगवान शिव की बैठी प्रतिमा यानी विश्वास स्वरूपम का उद्घाटन किया जाता है। ये मूर्ति है कहां पर? तो इस मूर्ति की बात करें तो ये मूर्ति वर्तमान में नाथद्वारा में है। मूर्ति कहां पर है भगवान शिव की? तो ये नाथद्वारा में जो मूर्ति है इसी का नाम विश्वास स्वरूपम है। तो ये मूर्ति है नाथद्वारा में, ठीक है। एक तो बात होगी कि मूर्ति कहां पर है, फिर इसके बाद में आपके आता है कि इस मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था। तो निर्माण देखें तो इस मूर्ति का निर्माण करवाया था मदन पालीवाल ने। ये मदन पालीवाल वही है, आपने सुना होगा मिराज ग्रुप के मालिक मदन पालीवाल। तंबाकू से कैंसर होता है, है ना, तृप्ति का नया एहसास, ऐसा कुछ पढ़ा होगा। तो मदन पालीवाल जो आपके मिराज ग्रुप के मालिक हैं, मिराज ग्रुप, ठीक है। तो मिराज ग्रुप के मालिक हैं, उन्होंने इस मूर्ति का निर्माण करवाया है। अगर बात करें इस मूर्ति के वास्तुकार की तो नरेश कुमावत आपको वास्तुकार के रूप में मिलेंगे, वास्तुकार नरेश, ठीक है। तो ये सारी बातें आप इस मूर्ति के बारे में ध्यान में रखिएगा, जो अभी आपको सीटी के एग्जाम में पूछी गई थी। तो इसके इर्द गिर्द की बारे सारी बातें हमने कर ली हैं, ठीक है। आगे चलिएगा, अगले प्रश्न की तरफ चलें तो अगला आपका जो प्रश्न रहेगा, ये प्रश्न आपके सामने है। अभी आपके जो पद्म पुरस्कार हैं वो राजस्थान के संदर्भ में हमें पढ़ने हैं। देखो पद्म पुरस्कारों की बात करें तो यहां पर दे रखा है 2022, हम बात 2022 के भी देख लेते हैं और 2023 के भी देख लेते हैं। देखो 2022 के अगर पद्म पुरस्कारों की बात करें तो 2022 में एक तो राजस्थान के हैं, एक राजस्थान से हैं। देखो पद्म पुरस्कार तीन प्रकार के होते हैं, एक तो होता है पद्म विभूषण। पद्म विभूषण वैसे तो राजस्थान के किसी व्यक्ति को नहीं मिला, किंतु राधेश्याम खेमका जो है वो हमारे राजस्थान से संबंध रखते हैं अप्रत्यक्ष रूप से। राधेश्याम खेमका वैसे तो उत्तर प्रदेश में ही वर्तमान में इनका निवास स्थान है, हालांकि अब तो ये इनका निधन भी हो गया, किंतु ये पहले इनके जो गार्जियन थे यानी इनके जो दादा थे, माता पिता थे, वो कभी आपके फतेहपुर सीकर में रहा करते थे। इनका जो पुश्तैनी हवेली है वो फतेहपुर सीकर में आज भी यहाँ पर स्थित है। ये वर्तमान में वैसे देखें तो ये यूपी के ही निवासी थे, इनको पद्म विभूषण मिला था, हालांकि राजस्थान के नहीं है, राजस्थान से अप्रत्यक्ष रूप से संबंध रखते हैं, तो आपने नाम भी इसका इनका लिख दिया है। दूसरा जो राजस्थान का सर्वोच्च पुरस्कार होता है उसे हम कहते हैं आपके पद्म भूषण। राजस्थान का जो पद्म पुरस्कारों में सबसे बड़ा पुरस्कार था पद्म विभूषण, दूसरा है पद्म भूषण। देखो पद्म भूषण पुरस्कार की बात करें तो पद्म पुरस्कार पद्म भूषण पुरस्कार राजस्थान के दो व्यक्तियों को मिला था। एक का नाम तो है राजीव महर्षि। ये राजीव महर्षि वही है जो आपके पहले आपके भारत के सीएजी भी रह चुके हैं, भारत के तेरहवें कैग रह चुके हैं, भारत के तेरहवें सीएजी रहे हैं, यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल भी भारत के रह चुके हैं। ये जयपुर के हैं राजीव महर्षि।
किस जिले से बिलोंग करते हैं? तो जयपुर से बिलोंग करते हैं। दूसरा नाम देखें तो यहां पर आएगा देवेंद्र झाझड़िया, और देवेंद्र झाझड़िया भाला फेंक खिलाड़ी हैं, और देवेंद्र झाझड़िया है कहाँ के? तो देवेंद्र झाझड़िया चूरू के हैं। तो ये नाम भी आप ध्यान में रखिएगा देवेंद्र झाझड़िया का, और ये कहाँ के हैं? चूरू के हैं, भाला फेंक के खिलाड़ी हैं, ठीक है, जेवलिन थ्रो, तो भाला फेंक। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है कि किनको आपके पद्म भूषण मिला। फिर आता है पद्मश्री। देखो पद्मश्री की बात करें <clears throat> तो पद्मश्री राजस्थान के कितने व्यक्तियों को मिला है? तो एक तो मिला है पद्मश्री अवनी लेखरा को, एक तो मिला अवनी लेखरा को, जो राजस्थान की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर है। अवनी लेखरा को यह पुरस्कार मिला था। अवनी लेखरा जयपुर की हैं, और इनका जो आपके ये पेरा खिलाड़ी है, पैरा शूटिंग, पैरा शूटिंग इनका खेल है, शूटिंग मतलब ये एयर पिस्टल से है, और इन्होंने पैरा ओलंपिक में राजस्थान को दो मेडल दिलाए थे। फिर अगर अवनी के बाद में बात करें तो दूसरा नाम आपके अवनी के बाद में आता है रामदयाल शर्मा। रामदयाल शर्मा देखें तो रामदयाल शर्मा वैसे भरतपुर के हैं, रामदयाल शर्मा भरतपुर के हैं, ये नौटंकीबाज हैं, मतलब नौटंकी इनका मुख्य जो खेल है वो कला लिख सकते हैं, नौटंकी, ये भरतपुर के हैं, इनको भी आपके पुरस्कार मिला है। और तीसरा नाम देखें पद्मश्री में तो एक नाम आता है आपके चंद्र प्रकाश द्विवेदी, सीपी द्विवेदी, ये शॉर्ट नाम हम लिख सकते हैं, सीपी द्विवेदी ही, यानी चंद्र प्रकाश द्विवेदी। सीपी द्विवेदी की बात करें तो ये सिरोही के हैं, और अभी आपके जो पृथ्वीराज मूवी आई उस पृथ्वीराज मूवी के निर्देशक यही हैं। पृथ्वीराज मूवी के क्या है, निर्देशक हैं। और चाणक्य आपने नाटक देखा होगा, उस चाणक्य नाटक में सीपी द्विवेदी जो है वो आपके चाणक्य की भूमिका निभाते हैं, यानी चाणक्य का जो रोल है या चाणक्य का जो ऐसे कह सकते हैं जो आपके मंचन है वो किसके द्वारा किया गया है, तो सीपी द्विवेदी के द्वारा किया गया है। तो ये आपके 2022 में जो 25 जनवरी को जो आपके पद्म पुरस्कार दिए गए थे उनके बारे में हमने चर्चा की। एक नाम हम और देख सकते हैं इन्हीं में, एक नाम आता है प्रहलाद अग्रवाल। देखो प्रहलाद अग्रवाल की बात करें तो आपने एक नाम सुना होगा, रूपा आराम का मामला है, है ना, सुना होगा ये आराम का मामला है। तो वो आराम का जो मामला है ना वो इनका ही है, रूपा, है ना, प्रहलाद अग्रवाल रूपा बनियान है। और ये वैसे सीकर के हैं, किंतु वर्तमान में ये कोलकाता में रहने लग गए, ये व्यवसायी हैं। और इनकी बात करें तो शोभासरिया इंजीनियरिंग ग्रुप इन्हीं का है, शोभासरिया इंजीनियरिंग जो कॉलेज है वो प्रहलाद जी अग्रवाल की है। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है 2022 के पद्म पुरस्कारों के बारे में। अब अगर हम 2023 के पद्म पुरस्कारों की लिस्ट देखें <clears throat> तो 2023 में किसे किसे पद्म पुरस्कार मिला है, तो 2023 में देखिएगा, 2023 में 25 जनवरी को जो पुरस्कारों की घोषणा की गई उनमें अगर नाम देखते हैं तो सबसे पहला नाम आपके सामने आता है राकेश झुंझुनवाला। राकेश झुंझुनवाला है वो वैसे तो आपके झुनझुनवाला, है ना। वैसे तो ये महाराष्ट्र के हैं, किंतु इनका जो मूल जो स्थान है वो झुंझुनू है। कौन सा है? झुंझुनू है। तो इनको आपके कौन सा पुरस्कार मिला है? पद्मश्री मिलेगा। ये पद्मश्री में इनका नाम निर्देशित किया गया है। अभी इनका निधन हो गया था कुछ समय पहले। इनके अलावा और किन्हें आपके पद्म पुरस्कार मिलना है? तो देखो, एक आपके दो भाई भाई है, अहमद हुसैन और मोहम्मद हुसैन। अहमद हुसैन, अहमद हुसैन और दूसरा नाम है मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद हुसैन। ये दोनों जयपुर के हैं और ये भजन गायकार या कहें कि ये गजल गायकार है। ये जयपुर के हैं और लिखे हैं तो भजन या गजल गायकार है। तो इनके बारे में आपको ध्यान में रखना है, है ना। फिर अगला नाम देखें तो इसके बाद में लक्ष्मण सिंह लापोड़िया जो जयपुर के समाज सेवी हैं, उनको भी ये पुरस्कार। अच्छा, इन दोनों को अहमद हुसैन और महमूद हुसैन को संयुक्त रूप से मिला है। फिर अगर तीसरा नाम देखें तो ये एक नंबर हो गया, ये दो नंबर हो गया। तीसरा देखें तो लक्ष्मण लापोड़िया हो जाएगा। तीसरा नाम किसका लिख दूंगा? लक्ष्मण सिंह लापोड़िया, लक्ष्मण लापोड़िया। लक्ष्मण लापोड़िया की बात करें तो लक्ष्मण लापोड़िया को जो पुरस्कार मिला वो भी पद्मश्री मिला इनको भी। और ये लक्ष्मण लापोड़िया भी कहाँ के हैं? ये समाज सेवी हैं, है कहाँ के? तो इनकी बात करें तो ये जयपुर के हैं। लक्ष्मण लापोड़िया ये भी कहाँ के हैं? जयपुर के हैं। ये सामाजिक कार्यकर्ता है, ध्यान में रखिएगा, ये सामाजिक कार्यकर्ता है। तो ये सारी बातें आप ध्यान में रखिएगा किसके बारे में, जो 2022 में आपको पद्म पुरस्कार मिले हैं उन सब के बारे में, ठीक है। लक्ष्मण लापोड़िया हो गए पद्मश्री। इसके बाद में एक नाम और आता है डूंगरपुर के मूलचंद लोढ़ा, मूलचंद लोढ़ा, मूलचंद लोढ़ा। और ये मूलचंद लोढ़ा कहाँ के हैं? तो ये भी आपके डूंगरपुर के हैं। और मूलचंद लोढ़ा की बात करें तो इनको भी समाज सेवा के क्षेत्र में पद्मश्री मिला है, समाज सेवा। इनको भी कौन सा पुरस्कार मिला है? तो इनको भी पद्मश्री मिला है। ये राजस्थान के जो सारे मैंने पांच नाम लिखे हैं जिनमें चार गिने जाएंगे, इन सबको क्या मिला है? पद्मश्री मिला है, ठीक है। तो ये सारी बातें ध्यान में रखिएगा जिनको 2023 में पद्म पुरस्कार देने की घोषणा की गई है 25 जनवरी 2023 को। आगे चलिएगा, अगले प्रश्न पर डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न आपके किससे संबंधित है? तो अगला प्रश्न हमारे हैं इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना से रिलेटेड। देखो, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की बात करें तो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना की घोषणा होती है आपके <clears throat> बजट 2022-23 में। इसकी घोषणा कब होती है? बजट 2022-23 में इस योजना की घोषणा होती है, ठीक है। और ये योजना लागू कब होती है? तो नौ फरव-, नौ सितंबर, नौ सितंबर 2022 को ये योजना लागू होती है। हमने जब राज्य स्तरीय सेकंड ग्रेड का एग्जाम करवाया था तो उसमें ये प्रश्न आया था, बहुत अच्छी तरीके से मैंने बहुत शानदार प्रश्न बनाया था ये, और आपने इस पर बहुत सारी ऐसा कह सकते हैं आपत्ति भी दर्ज करवाई थी क्योंकि प्रश्न शायद आपको अच्छी तरीके से समझ में नहीं आया था।
तो देखो इस बजट 2022-23 में इस योजना की घोषणा की गई थी। 9 सितंबर 2022 में ये आपकी जो आपके योजना है वो क्रियान्वित की गई, यानी कि योजना को लागू किया गया। और इस योजना को लागू कहां से किया गया? तो एक स्थान है खानिया की बावड़ी, और ये खानिया की बावड़ी जयपुर में है। खानिया की बावड़ी जयपुर में है। इस खानिया की बावड़ी जयपुर से इस योजना को लागू किया गया। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि खानिया की बावड़ी जयपुर से योजना को क्रियान्वित किया गया, योजना को लागू किया गया। सरकार ने बजट 2022-23 में इस योजना की जब घोषणा की तो सरकार ने इस योजना के लिए जो राशि आवंटित की वो 800 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की। और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सेकंड ग्रेड में पूछ भी लिया गया था, शायद हिंदी का जो पेपर था ना बीस, उस पेपर में ये प्रश्न आया था। तो 800 करोड़ रुपए सरकार ने इस के लिए राशि आवंटित की। इस इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना में सरकार ने कहा कि जो शहरी परिवार है, सुनना मेरी बात को, जो शहरी परिवार है उन शहरी परिवारों को एक वित्त वर्ष में, उन शहरी परिवारों को एक वित्त वर्ष में 100 दिवस का रोजगार मांगने पर उपलब्ध करवाएंगे, ऐसी घोषणा राजस्थान सरकार ने की थी। दोबारा सुनिएगा मेरी बात को, मैंने ऐसे कहा कि जो आपके शहरी परिवार है, यहां पर प्रश्न में व्यक्ति नाम आ सकता है, जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि यहां लिखा हुआ क्या है, शहरी परिवार। तो जो शहरी परिवार है उनको एक वित्त वर्ष में मांगने पर 100 दिवस का रोजगार दिया जाएगा। शुरुआत 9 सितंबर 2022 को है। कहां से? खानिया की बावड़ी जयपुर से है और 800 करोड़ रुपए सरकार ने इसमें राशि आवंटित की है। घोषणा बजट 2022-23 में की गई थी। ये सारी बातें ध्यान में रखिएगा। इसके बाद में एक बात और बचती है कि इसमें आयु वर्ग क्या शामिल किया गया है, यानी किस आयु वर्ग के लोग इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो 18 से 60 आयु वर्ग जो के जो लोग हैं वो इस योजना में शामिल हो सकते हैं, इस योजना का लाभ ले सकते हैं। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना के अंतर्गत, ठीक है, सॉरी इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना के अंतर्गत। अगली बात करें तो अगली आपके प्रश्न है, 16 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विधि विश्वविद्यालय की स्थापना कहां की, यानी आधारशिला कहां रखी, सॉरी स्थापना नहीं बोलेंगे, आधारशिला लिखेंगे। तो ये की थी बगरू से। बगरू कहां? ये रहा बगरू, ये बगरू से की गई है, तो आप ध्यान में रखिएगा बगरू से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो आपके विधि विश्वविद्यालय है उसकी आधारशिला रखी गई है। फिर देखो पूछा है कि राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त कौन थे, तो राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त के बारे में देखें तो ये आईडी दुआ राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त थे। देखो आपके सामने ऐसी लिस्ट भी लेके आया हूं जिसमें आपके राजस्थान के एक तरफ तो हम लिखेंगे राजस्थान के प्रथम वो कौन पद थे, एक बार देखेंगे हम राजस्थान के वर्तमान कौन सी पोस्ट है, तो आगे आपको ये सारा एक विश्लेषण चीर फाड़ के साथ कहें सारी बातें आपको वहां पर लिखी हुई मिल जाएगी। हम आगे अभी देखते हैं। फिर है मनरेगा के अंतर्गत न्यूनतम दिनों की रोजगार प्रदान करने का समय, देखो सुनिए पहले मनरेगा पढ़ ही लेते हैं फिर आपका प्रश्न अपने आप ही सोल्व हो जाएगा। देखो मनरेगा की बात करें ना, मनरेगा की, तो पहले इसका नाम था नरेगा। सुनना मेरी बात को, सीटी में पहला प्रश्न आया नरेगा का, दूसरा प्रश्न आया मनरेगा का। सुनना, नरेगा नाम था तो इसका पूरा नाम था राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना।
राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, ये किसका पूरा नाम है? ये नरेगा का नाम था पूरा। इसकी शुरुआत हुई देखो दो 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 कितने हो गए? छह। तो दो फरवरी 2006 को इसकी शुरुआत हुई। अब सुनना, राजस्थान के छह जिलों में शुरू में ये आपके राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना है, इसको शुरू किया गया। तो वर्तमान जब आपके शुरू के चरण की बात करें तो पहले चरण में जब पायलट प्रोजेक्ट के तहत इसको शुरू किया गया तो पहले चरण में राजस्थान के कितने जिले शामिल थे? पहले चरण में राजस्थान के छह जिले शामिल थे। राजस्थान के कितने जिले शामिल हैं? तो राजस्थान के शुरू पहले चरण में राजस्थान के छह जिले शामिल थे। अब सुनना, फिर एक अप्रैल 2008 को इसे संपूर्ण भारत में लागू कर दिया। एक अप्रैल 2008 से इसे संपूर्ण राजस्थान में और संपूर्ण भारत भी आ जाएगा, क्योंकि राजस्थान है <clears throat> भारत के अंतर्गत ही आएगा। तो एक अप्रैल 2008 को संपूर्ण भारत में इस योजना को लागू कर दिया। अब इस योजना के अंतर्गत क्या होता है? इस योजना के अंतर्गत आपको मांगने पर केंद्र सरकार 100 दिवस का रोजगार उपलब्ध करवाती है। 100 दिवस का तो केंद्र सरकार देगी और 50 दिवस का राज्य सरकार को यह कहा गया है कि आप रोजगार दे सकते हैं। तो कुल मिला के आप 150 दिवस का रोजगार दे सकते हैं। ये स्टेट गवर्नमेंट को अधिकार है कि आप रोजगार दे सकते हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट कम से कम इतने दिन का रोजगार तो देगी। अब प्रश्न सुनिएगा, प्रश्न क्या था कि मनरेगा के अंतर्गत न्यूनतम रोजगार अवधि कितनी है? तो न्यूनतम कितनी है? केंद्र सरकार वाले तो दिए जाएंगे, तो न्यूनतम अवधि हो जाएगी सौ दिवस, ये ध्यान में रखना, ठीक है। पचास दिवस स्टेट गवर्नमेंट के पास है तो स्टेट गवर्नमेंट जब चाहे तब दे सकती है। अभी राजस्थान सरकार ने देखते हो आप बजट दो हज़ार बाईस तेईस में राजस्थान सरकार ने घोषणा की कि हम आपके मनरेगा के तहत कितने दिवस का रोजगार देंगे, तो मनरेगा के तहत एक सौ पच्चीस दिवस के रोजगार देने की घोषणा कर दी, क्योंकि पहले सौ दिन का रोजगार दिया जाता था और अब पच्चीस दिन और बढ़ा दिए, तो अब टोटल कुल मिला के एक सौ पच्चीस दिन का रोजगार है दिया जाएगा राजस्थान में। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा। जो आदिवासी जो इलाके हैं ना, आदिवासी जो क्षेत्र है ना, वहां सौ दिवस का केंद्र देती है, यानी अधिकतम आपके दो सौ दिवस का रोजगार जो आपके आदिवासी इलाके हैं ना, वहां आपके रोजगार दिया जाता है। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। ये बात होगी आपके उनमें। फिर मनरेगा की बात करें तो देखो पहले नरेगा था, नरेगा से मनरेगा नाम कब परिवर्तन किया गया? तो नरेगा से मनरेगा बना था दो अक्टूबर दो हज़ार नौ को। यह प्रश्न भी सीटी में आया था, तो इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा। वर्तमान में यह संपूर्ण भारत में योजना लागू है। फिर देखिएगा आगे चलते हैं, राजस्थान शुभ शक्ति योजना से लाभान्वित समूह पूछा है। तो देखो शुभ शक्ति है तो इसमें आप ऐसे देख सकते हैं कि ये महिलाओं से रिलेटेड है, बालिकाओं से रिलेटेड है। तो देखो इसमें महिला और बालिका कहाँ है, तो ये रहा श्रमिक परिवार की जो लड़कियां एवं महिलाएं हैं उनको इसमें लाभान्वित किया जाता है। जो श्रमिक परिवार है उनकी बालिकाओं को लगभग पचपन हजार रुपए की सहायता राशि दी जाती है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा।
फिर अगला है, निम्नलिखित में से किस जिले में महाराव शेखाजी सशस्त्र बल प्रशिक्षण अकादमी स्थापित? तो देखो महाराव शेखाजी, शेखा शेखावाटी में है, तो शेखा शेखावाटी में ये रहा सीकर में, ठीक है, बी आंसर इसका सही हो जाएगा। आगे बात करें अगले प्रश्न पे है कि 7-8 अक्टूबर 2022 को किस शहर में इन्वेस्ट राजस्थान समिट का आयोजन किया गया? ये सीमेंट नहीं है, ये समिट है, ये ध्यान में रखिएगा, ये क्या है? समिट है, समिट नाम है। अब देखिएगा हम इसकी बात करते हैं, इसको शॉर्ट में मैं लिख देता हूं ISR, invest Rajasthan summit, IRS। देखो आईआरएस की बात करें तो इसका आयोजन हुआ 7-8 अक्टूबर 2022 को और आयोजन हुआ जयपुर के सीतापुरा में। आयोजन कहां हुआ? सीतापुरा जयपुर, सीतापुरा जयपुर, ठीक है। इस समिट का उद्घाटन किसने किया? तो उद्घाटन किया शकुंतला रावत ने। शकुंतला रावत वर्तमान में उद्योग एवं वाणिज्य विभाग मंत्रालय इन्हीं के पास है, तो शकुंतला रावत ने इसका क्या किया? उद्घाटन किया, ठीक है। फिर आगे और बात करें तो देखिएगा, आगे और देखें तो इसकी थीम आपको ध्यान में रखनी है कि इसकी थीम क्या थी। तो थीम थी कमिटेड एंड डिलीवर्ड। थीम क्या थी? कमिटेड एंड डिलीवर्ड, ये इसकी थीम थी। ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है। इस सम्मेलन में एक तो नई रिप्स नीति लॉन्च की गई थी, रिप्स 2022, रिप्स 2022 को लॉन्च किया गया, यानी नवीन नीति जारी की गई। और एक आपके राजस्थान के छह व्यक्तियों को राजस्थान रत्न पुरस्कार दिया गया। कौन सा पुरस्कार दिया गया? राजस्थान रत्न पुरस्कार दिया गया। तो राजस्थान रत्न पुरस्कार है वो राजस्थान के छह व्यक्तियों को दिया गया। ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। तो ये सारी की सारी बातें आपको रिप्स सॉरी इन्वेस्ट समिट राजस्थान के बारे में ध्यान में रखनी है। अगली बात करें तो अगली है राजस्थान के किस मेडिकल कॉलेज में पीडियाट्रिक्स एवं न्यूरोटेक्नोलॉजी संस्थान की स्थापना की गई? तो ये अजमेर में की गई थी, जेएलएन मेडिकल कॉलेज में, ये ध्यान में रखिएगा। आगे बात करें कि देश की कुल जनसंख्या की दृष्टि राजस्थान का 2011 में कौन सा स्थान था? तो आठवां स्थान था, इस बात को ध्यान में रखिएगा। देखो 2011 की जनगणना की बात करें तो 2011 की जनगणना के समय राजस्थान की टोटल जो जनसंख्या है वो छह पिचासी चार चौरासी सैंतीस है। आप इसी क्रम में इसको ध्यान में रखिएगा कि छह पिचासी चार चौरासी सैंतीस, इनमें से आपके कितनी तो आपके पुरुष हैं और कितनी लुगाइयां हैं। अगर महिला और पुरुष की बात करें तो महिला पुरुष देखें तो इसमें पुरुष हो जाएंगे आपके, देखो पहले महिला देखो, महिला आपके हैं सतानवे दशमलव नाइन फोर परसेंट, बच गए वो पुरुष है तो पुरुष कितने हो जाएंगे बावन दशमलव जीरो छह परसेंट इसमें पुरुष हो जाएंगे। तो ये आपके 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग हमारी जनसंख्या है और इस दृष्टि से हमारा कौन सा स्थान आ जाता है, आठवां स्थान आ जाता है। राजस्थान में सबसे ज्यादा जनसंख्या कहाँ है? तो राजस्थान में सबसे ज्यादा जनसंख्या जयपुर में है और सबसे कम जनसंख्या देखें तो जैसलमेर में। तो ये सारी बातें आपको जनसंख्या के अंतर्गत ध्यान में रखनी है। आगे चलिएगा, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है आपके लिए है वो ग्राम सभा के बारे में है, ठीक है। ग्राम सभा की बात करें <clears throat> तो ये एक संवैधानिक रूप से बात करते हैं ग्राम सभा की। देखो ग्राम सभा का उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 ए में है। कहां पर है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 ए में है। अब हम एक एक करके ग्राम सभा के बारे में सारी बातें पढ़ने का प्रयास करेंगे कि ग्राम सभा के बारे में क्या क्या बातें विशेष हैं। सबसे पहले तो हमने देखा ग्राम सभा का उल्लेख कहाँ है। इसके बाद में हम ये देखेंगे, चलिएगा चलते हैं ग्राम सभा की तरफ। देखो ग्राम सभा की बात करें तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ग्राम सभा कहते किसे हैं, ग्राम सभा क्या है, सबसे पहले ये जानने का प्रयास करेंगे। तो ग्राम सभा क्या है? एक जो ग्राम पंचायत होती है ना, एक ग्राम पंचायत है, उस ग्राम पंचायत के अंतर्गत चाहे एक गांव आए, चाहे पंद्रह गांव आए, चाहे पचास गांव आए, तो एक ग्राम पंचायत के अंतर्गत, एक ग्राम पंचायत के अंतर्गत जो गांव आते हैं, एक ग्राम पंचायत के अंतर्गत आने वाले जो गांव हैं, उन गांवों के जो मतदाता हैं, उन गांवों के जो मतदाता हैं उसके संगठन को क्या कहते हैं? तो उसके संगठन को, उसके संगठन को क्या कहते हैं? ग्राम सभा कहते हैं। तो पहली बात यह है कि ग्राम सभा होती क्या है? तो एक ग्राम पंचायत के अंतर्गत आने वाले गांव या गांव के समूह के जो मतदाता हैं उनसे मिलकर एक ग्राम सभा का निर्माण होता है। फिर आपको यह देखना है कि ये जो ग्राम सभा है इसकी अध्यक्षता कौन करता है, यानी ग्राम सभा की जब बैठक होती है तो इसकी अध्यक्षता करता है सरपंच। अध्यक्षता कौन करेगा? तो इसकी अध्यक्षता करेगा सरपंच। दूसरी बात आपको यहां पर ध्यान में रखना है कि इसकी बैठक कब होती है। तो ग्राम सभा की अगर बैठक की बात करें तो देखो ग्राम सभा की एक साल में कम से कम दो बैठक होनी अनिवार्य है। एक वर्ष में कम से कम दो बैठक होनी अनिवार्य है। किंतु राजस्थान में वर्तमान में चार बैठकें बुलाई जा रही है। राजस्थान में कितनी बैठकें बुलाई जा रही हैं? राजस्थान में चार बैठकें बुलाई जा रही है। अब राजस्थान में चार बैठकें कब कब होती है? तो एक तो होती है छब्बीस जनवरी को, एक होती है एक मई को, छब्बीस जनवरी को होती है, एक मई को होती है, इसके अलावा पंद्रह अगस्त को होती है और एक होती है दो अक्टूबर को। तो ये राजस्थान में ग्राम सभा की चार बैठक होती है। जो ये ग्राम सभा है ना, ग्राम सभा, इसको हम ये कहते हैं कि ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। ग्राम सभा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है, हम ऐसा प्रस्तुत करते हैं, हम ऐसा कहते हैं। इस बात को ध्यान में रखिएगा कि ग्राम सभा प्रत्यक्ष लोकतंत्र का एक अच्छा उदाहरण है, क्योंकि यहां पर क्या कार्य होगा और उस कार्य का जो निरीक्षण है वो गांव के लोग ही करते हैं। यानी ये जो आपके ग्राम सभा के जो लोग हैं या ग्राम पंचायत के जो लोग हैं वो आपके गांव में होने वाले कार्य का निरीक्षण करते हैं। क्योंकि निरीक्षणकर्ता इसलिए कहते हैं क्योंकि जो निरीक्षण होता है वो इन्हीं लोगों के द्वारा किया जाता है। ठीक है, फिर अगर बात करें कि ये ग्राम सभा क्या काम करेगी तो इसके जो कार्य हैं, ग्राम सभा के जो कार्य हैं वो किसके द्वारा डिसाइड किए जाते हैं? तो ग्राम सभा के कार्य राज्य विधानमंडल के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि राज्य विधानमंडल ग्राम सभा के कार्यों का निर्धारण करते हैं। राज्य विधानमंडल ग्राम सभा के कार्यों का निर्धारण करते हैं। ठीक है, फिर अगर बात करें हम आगे, तो आगे हम ये देखते हैं कि ये जो ग्राम सभा है इसकी जब बैठक होती है तो अध्यक्षता तो सरपंच करता है, किंतु ग्राम सभा की बैठकों की गणपूर्ति क्या है? तो ग्राम सभा की बैठकों की गणपूर्ति है एक या एक बटा दस। इस बात को ध्यान में रखिएगा, ग्राम सभा की बैठकों की गणपूर्ति क्या है? एक बटा दस है। ठीक है, तो ये सारी बातें हमें ग्राम सभा के बारे में ध्यान में रखनी है। एक बात जो विशेष और है वो हम ऐसे ध्यान में रख सकते हैं कि 26 जनवरी 1999 को मुहाना से पहली ग्राम पंचायत का गठन किया गया था, ये आप ध्यान में रखिएगा। मुहाना जो है, मुहाना जयपुर सांगानेर के अंतर्गत आता है। मुहाना सांगानेर जयपुर, मुहाना कहाँ है? सांगानेर जयपुर में है। और यहां पर पहली ग्राम पंचायत का गठन होता है, पहली सॉरी ग्राम सभा, पहली ग्राम सभा का गठन होता है। और ये गठन होता कब है? तो ये गठन होता है 26 जनवरी 1999 को। अशोक गहलोत जब राजस्थान के मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने राजस्थान में पहली ग्राम सभा का गठन किया था। तो इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। ये सारी की सारी बातें हमने ग्राम सभा के बारे में जानी है। अब हम आगे जिक्र करते हैं ग्राम सभा के बाद में, तो ये राजस्थान के प्रमुख पदाधिकारी पूछ लिए गए हैं। देखो राजस्थान के प्रमुख पदाधिकारी की बात करें तो मैंने कहा कि पीछे भी ये प्रश्न पूछा गया था। जैसे इसमें क्या-क्या हमें देखना है कि एक तो ये देखना है कि राजस्थान के वित्त आयोग के अध्यक्ष, वित्त आयोग, एक हमें देखना है राजस्थान मानवाधिकार आयोग, मानवाधिकार आयोग, मानवाधिकार आयोग के बाद में हमें यह देखना है राजस्थान का सूचना आयुक्त, सूचना आयुक्त। फिर हमें यह देखना है कि राजस्थान में न्यायाधीश, और एक देखना है हमें निर्वाचन, है ना, निर्वाचन, राजस्थान निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष देखना है, निर्वाचन आयोग। फिर एक देखना है राजस्थान हाईकोर्ट, हाईकोर्ट नहीं देखेंगे सॉरी, हाईकोर्ट ने देख के हम यहां पर देखेंगे निर्वाचन आयोग हो गया, सूचना आयोग तो हो गया, मानवाधिकार आयोग हो गया, वित्त आयोग हो गया। इसके बाद में हम देखेंगे आपके डीजीपी। फिर हमें क्या देखना है डीजीपी के बाद में, जैसे वर्तमान में डीजीपी पर थे, डीजीपी कौन थे, इस प्रकार की बातें हमें यहाँ पर करनी है। तो यहाँ से सबसे पहले हम शुरू करते हैं आपके वित्त आयोग के अध्यक्ष से। देखो वित्त आयोग के अध्यक्ष से बात करें तो सबसे पहले हमें यह देखना है कि पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे कि पहले अध्यक्ष कौन थे, और फिर हमें ये देखना है कि वर्तमान में कौन है। ये नाम देखने हैं, एक तो पहले और एक वर्तमान। देखो पहले की बात करें तो आपको ये देखना है कि आपके ये जो वित्त आयोग है इसके पहले अध्यक्ष कौन बने, तो वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष थे के के गोयल। और अभी आपके इस प्रकार का प्रश्न सीटी में पूछा भी गया था कि वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन बने, तो कृष्ण कुमार गोयल बने। उनका पूरा नाम कृष्ण कुमार गोयल है, शॉर्ट रूप से कहें तो हम इसको के के गोयल कहते हैं, ठीक है। और वर्तमान में वित्त आयोग के अध्यक्ष देखें तो वर्तमान में आपके वित्त आयोग के अध्यक्ष हो जाते हैं डॉक्टर प्रद्युमन सिंह, ठीक है। तो राजस्थान में वर्तमान में छठा वित्त आयोग का गठन किया जा रहा है, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहले हम लिखेंगे पहले वित्त आयोग के कौन, तो पहले के के गोयल, कृष्ण कुमार गोयल। फिर अगर वर्तमान की बात करें तो वर्तमान मैंने कहा प्रद्युमन सिंह है, वर्तमान में कौन है, प्रद्युमन सिंह, ठीक है। ये छठे अध्यक्ष हैं, इस बात को भी आप ध्यान में रखिएगा, ये छठे हैं, वित्त आयोग के छठे अध्यक्ष हैं। फिर अगर देखिए मानवाधिकार आयोग की बात करें तो देखो मानवाधिकार आयोग के एक तो आपको देखना है कि पहले अध्यक्ष कौन थे राज्य मानवाधिकार आयोग के, और एक आपको देखना है वर्तमान में कौन है, तो पहले थे आपके के के भटनागर, के के भटनागर। और एक हमें वर्तमान अगर बात करें तो वर्तमान में आपके हैं मानवाधिकार आयोग की बात करें तो राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष हैं कृष्ण कुमार, सॉरी गोपाल कृष्ण व्यास, गोपाल कृष्ण व्यास ये लिख सकते हैं। वर्तमान में कौन है, गोपाल कृष्ण व्यास, जी के व्यास लिख सकते हैं। सूचना आयुक्त की बात करें तो पहले सूचना आयुक्त अध्यक्ष जो थे वो थे एम डी कोरानी। पहले कौन थे, तो पहले थे एम डी कोरानी। और वर्तमान में कौन है, तो देखिएगा पहले तो एम डी कोरानी पहले का मैंने नाम लिख दिया, और वर्तमान अगर सूचना आयुक्त की बात करें तो वर्तमान सूचना आयुक्त जो आपके हैं वो आ जाएंगे <clears throat> डीबी गुप्ता, है ना, डीबी गुप्ता। आपने देखा होगा वर्तमान में आपके जो मोहनलाल लाठर थे उनको भी डी डीबी गुप्ता के सहायक के रूप में बना रखा है। और निर्वाचन आयोग की बात करें तो निर्वाचन आयोग में जो पहले आपके राज्य निर्वाचन आयुक्त थे वो अमर सिंह राठौड़ थे, अमर सिंह राठौड़, अमर सिंह राठौड़, ठीक है। और वर्तमान में बात करें तो मधुकर गुप्ता, ये सेकंड ग्रेड में आया भी था कि वर्तमान में राज्य जो निर्वाचन आयुक्त है वो कौन है, तो निर्वाचन आयोग की जगह हम निर्वाचन आयुक्त लिख देंगे इनका नाम, तो आपके और भी सही रहेगा। फिर हम बात करें आपके डीजीपी के, तो राजस्थान के पहले डीजीपी कौन बने थे, तो राजस्थान के पहले डीजीपी थे रघुनाथ। राजस्थान के पहले डीजीपी कौन है, तो रघुनाथ, रघुनाथ, ठीक है, रघुनाथ भट्ट, आपके जो रघुनाथ है वो राजस्थान के पहले डीजीपी थे। और वर्तमान डीजीपी की बात करें तो वर्तमान आपके जो डीजीपी हैं वो है उमेश मिश्रा, और ये पैंतीसवें हैं, उमेश मिश्रा। तो ये नाम भी आप ध्यान में रखिएगा वर्तमान में कौन है, तो ये उमेश मिश्रा है। इनका क्रमांक देखें तो ये पैंतीसवें हो जाएंगे। फिर हम आगे और देखें इनमें, तो मैं एक स्लाइड और ले लेता हूं जिन पे हम और लिख लेते हैं। <clears throat> मुख्य सचिव की बात करें ना, मुख्य सचिव, तो पहले मुख्य सचिव जो बने थे ना, पहले पहले मुख्य सचिव, पहले मुख्य सचिव किसे बनाया गया था? तो पहले मुख्य सचिव बनाया गया था के राधाकृष्णन को, के राधाकृष्णन को। के राधाकृष्णन पहले मुख्य सचिव थे, फर्स्ट मुख्य सचिव, फर्स्ट मुख्य सचिव, ठीक है। और वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में है आपके उषा शर्मा, और उषा शर्मा राजस्थान की दूसरी महिला है। ये प्रश्न भी आपके अभी सेकंड ग्रेड में पूछा गया था, अभी सेकंड ग्रेड की जो दोबारा एग्जाम हुई है उसी में पूछा गया था। उषा शर्मा की बात करें तो उषा शर्मा वर्तमान में राजस्थान की क्या है, मुख्य सचिव है, और ये सेकंड महिला है, सेकंड महिला है। और अगर टोटल देखें इनका क्रमांक कि उषा शर्मा का क्रम क्या है, तो उषा शर्मा कुल रूप से देखते हैं तो कुल रूप से इनका स्थान जो आता है <clears throat> वो आता है चौवालीसवां। कौन सा स्थान आ जाएगा? चौवालीसवां स्थान आ जाएगा। देखें एक तो आपको ये पूछ ले कि भाई दूसरी महिला अगर उषा शर्मा है तो पहली कौन है? तो पहली थी कुशल सिंह, कुशल सिंह, कुशल सिंह 2009 में बनी थी। कुशल सिंह 2009 में राजस्थान की मुख्य सचिव बनी थी और ये राजस्थान की पहली महिला मुख्य सचिव थी। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। फिर आगे चलिएगा, सूचना आयुक्त हमने डीबी गुप्ता के बारे में चर्चा कर ली है। इसके बाद में देखें पुलिस महानिदेशक आपके अभी हमने चर्चा की जस्ट ही। महाधिवक्ता की बात करें, महाधिवक्ता तो देखो पहले महाधिवक्ता कौन बने? तो पहले महाधिवक्ता बने थे नरपतमल लोढ़ा, नरपतमल ये राजस्थान के पहले महाधिवक्ता थे। और वर्तमान में महाधिवक्ता है आपके महेंद्र सिंह सिंघवी। वर्तमान में कौन है? महेंद्र सिंह। तो महेंद्र सिंह वर्तमान में आपके महाधिवक्ता, इस बात को ध्यान में रखिएगा। <clears throat> महाधिवक्ता कौन होता है? तो ये राज्य का आपके सरकारी वकील होता है, यानी राज्य का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। फिर मुख्य निर्वाचन अधिकारी देखें तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रवीण गुप्ता, इसको भी ध्यान में रखिएगा। मुख्य निर्वाचन अधिकारी वर्तमान में देखें तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन अधिकारी जो है वो आपके प्रवीण गुप्ता है, प्रवीण गुप्ता। तो ये सारे नाम आप ध्यान में रखिएगा। हमने ये वो नाम लिखे हैं जो राजस्थान के प्रमुख पदाधिकारी हैं और हर बार यहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर हम आगे चलते हैं, ये तो हमने राजस्थान के पदाधिकारियों के बारे में चर्चा की। फिर अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना, तो राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना सन 2000 में की गई, 2001 में की गई। फिर आगे चलिएगा, आगे है ये आपके इंडिया का प्रश्न आ गया, आपके राजस्थान से रिलेटेड प्रश्न नहीं है। हाँ, ये शानदार प्रश्न था कि निम्न दस्तकारों में से किसे टेराकोटा ऑफ मोलेला के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया? 2003 में इनको हस्तशिल्प पुरस्कार भी मिला था। मोहनलाल कुमार हैं, और मोहनलाल कुमार आइए आपके कहाँ के हैं? तो ये नाथ द्वारा के, कहाँ के हैं? नाथ द्वारा के, मोहनलाल जी कुम्हार। ठीक है, आगे चलिएगा। <clears throat> यह किस बजट वर्ष में राजस्थान के मुख्यमंत्री ने राज्य स्तरीय पंचायत अवार्ड योजना की घोषणा की थी? तो 2015-16 में इसका ए आंसर एकदम सही हो जाएगा। ये आपके राज्य स्तरीय पंचायत अवार्ड की घोषणा की गई थी। फिर हम ये देखते हैं राजस्थान सरकार ने किस वर्ष में राजस्थान विद्युत बोर्ड को 5 सरकारी कंपनियों में बांट दिया था। बहुत शानदार प्रश्न है। देखो पहले जो आपके ये जो राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड है, ये वर्तमान में अगर राज्य विद्युत बोर्ड की बात करें तो देखो राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड है, उसकी स्थापना जो होती है ना वो आपके ऐसे कहें कि 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को होती है। राजस्थान राज्य विद्युत जो बोर्ड है ना, इसकी स्थापना कब होती है? तो राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड की स्थापना होती है 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को होती है। और इनको सन 2000 में, सन 2000 में 5 इकाइयों में बांट दिया जाता है। कितनी इकाइयों में बांट दिया जाता है? 5 इकाइयों में बांट दिया जाता है। अब हम देखते हैं 5 इकाइयां कौन कौन सी हैं। तो एक तो थी आपके राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम, राजस्थान राज्य, राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम, राज्य विद्युत उत्पादन निगम, ये एक होगी राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम। दूसरी अगर बात करें तो वो हो जाएगी आपके राजस्थान राज्य विद्युत वितरण प्रसारण, ये हो जाएगा, ये एक नंबर। फिर दूसरी की बात करें तो है राज्य विद्युत प्रसारण है, विद्युत प्रसारण, राजस्थान राज्य विद्युत प्रसारण है लिमिटेड लिख सकते हैं, एलटीडी लिख देता हूं, तो ये आपके दूसरा है। तीसरे की बात करें तो तीसरा हो जाएगा जयपुर विद्युत वितरण, तीसरा क्या हो जाएगा? जयपुर विद्युत वितरण है। और चौथे की बात करें तो चौथा आपके हो जाएगा जोधपुर विद्युत वितरण, चौथा हो जाएगा जोधपुर विद्युत वितरण। और पांचवें की बात करें तो पांचवां आपके हो जाएगा अजमेर विद्युत वितरण, अजमेर नहीं लिखा ना, अजमेर विद्युत वितरण। तो ये पांच आपके ऐसे कहें कि राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड है, इसको पांच सरकारी कंपनियों में आपके बांट दिया गया था। कब है? सन 2000 में। राजस्थान राज्य विद्युत बोर्ड की स्थापना होती है 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन। तो ध्यान में रखिएगा इनको कौन कौन से पांच बोर्डों में बांटा है, कब कब बांटा है, ये सारी बातें आप ध्यान में रखिएगा। फिर आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ है, और अगला प्रश्न देखें तो अगला प्रश्न आपके ये रहा, ये इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, इसके बारे में हमने खूब चर्चा कर ली पहले, दोबारा नहीं पढ़ेंगे। फिर राजस्थान में मिशन बुनियाद, बहुत शानदार प्रश्न है कि राजस्थान में मिशन बुनियाद का संबंध किससे है। देखो मिशन बुनियाद की आपके वैसे तो ये 2020 से आपके पायलट प्रोजेक्ट के तहत कार्यरत हैं, किंतु वर्तमान में इनको पांच सितंबर, 5 सितंबर 2022 को मिशन बुनियाद की मतलब संपूर्ण रूप से शुरुआत की जाती है। और इसकी संपूर्ण रूप से शुरुआत किसके द्वारा की जाती है? तो वर्तमान जो आपके शिक्षा मंत्री है बी डी कल्ला, उनके द्वारा की जाती है। और इनका संबंध किससे है? तो इनका संबंध है शिक्षा से। तो देखिएगा इसमें शिक्षा कहाँ है, इसमें यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, यहाँ भी नहीं, डिजिटल लर्निंग से ये दे रखा है, तो डी आंसर इसका सही हो जाएगा। फिर आगे चलें <clears throat> अगले प्रश्न की बात करें तो अगला जो प्रश्न है आपके लिए वो प्रश्न राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का उद्घाटन पूछा है। देखो राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक की बात करें तो पहले तो आपको ये ध्यान में रखना है कि अभी जो ग्रामीण ओलंपिक हुए किस नाम से हुए, राजीव गांधी नाम से, ठीक है। और ये राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक जो हुए हैं उनकी शुरुआत हुई थी जोधपुर के पाल गांव से। जोधपुर के कौन से गांव से? पाल गांव से इसकी शुरुआत होती है। अब आपको मैं इसमें प्रश्न दूंगा कि इसमें कुल खेल कितने, ये आपको प्रश्न है खुद करने हैं, कुल खेल कितने, एक तो आपको ये ध्यान में रखना है इसमें खेल कितने थे, ठीक है, कुल खेल आपको ध्यान में रखना है। एक सरकार द्वारा इसमें जो बजट आवंटित किया गया वो बजट कितना आवंटित किया गया ये भी आप ध्यान में रखिएगा। और एक ये है कि इसमें जो आपके कुल जो विजेता रही उनमें सबसे ज्यादा टीम किस जिले की विजेता रही, तो सबसे ज्यादा टीम देखें तो आप बतानी है कि किस जिले की सबसे ज्यादा टीम विजेता रही। हनुमानगढ़ को सात मेडल मिले थे, अब आपको उसमें से ये बताना है कि गोल्ड कितने मिले थे। तो ये सारी बातें आपको इस तीसवें प्रश्न के बारे में ध्यान में रखने हैं। <clears throat> फिर राजस्थान के प्रथम वित्त आयोग तो हमने अभी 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 चर्चा की है, कृष्ण कुमार गोयल, इसका सही आंसर हो जाएगा के के गोयल, ठीक है। फिर देखें तो पदाधिकारी लिस्ट जो अभी मैंने लिखी थी यहां पर दोबारा लिखने की आवश्यकता नहीं है, हमने पहले पदाधिकारी लिस्ट लिख ली है। इंदिरा गांधी रसोई योजना के बारे में देखिएगा। इंदिरा गांधी रसोई योजना की बात करें तो इस योजना की शुरुआत देखें 20 अगस्त 2020 को शुरू हुई है ना, 20/8/2020 को ये योजना शुरू हुई। और इस योजना में क्या है कि एक थाली के सरकार द्वारा आठ रुपए लिए जाते हैं, यानी प्रति थाली सरकार द्वारा कितने रुपए लिए जाते हैं, आठ रुपए उपभोक्ता से लिए जाते हैं, सत्रह रुपए सरकार देती है इसमें सब्सिडी, प्रति थाली पर सत्रह रुपए सब्सिडी दिए जाते हैं सरकार के द्वारा, है ना, और ये हो जाएगी सब्सिडी। तो इसका मतलब ये हुआ कि टोटल खर्चा सरकार का कितना आया, सरकार का टोटल खर्चा उस पर आता है पच्चीस रुपए, पच्चीस में से सत्रह हमसे, आठ हमसे ले लेता है, सत्रह रुपए सरकार खुद वहन करती है। वर्तमान में समथिंग नौ सौ अस्सी इंदिरा रसोई योजना संचालित है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा। फिर आगे चलिएगा, अगले प्रश्न की चर्चा करें तो ये आपके अभी जो चर्चा की वही प्रश्न है, दोबारा रिपीट हो गया ये प्रश्न। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, अभी कुछ समय पहले ही पढ़ा है हमने कि इसे नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा कब किया गया, तो दो अक्टूबर दो हज़ार नौ को किया गया था।